कि भारत की ब्लोक सवा की पार्लिमेंट का इफ्थता हुआ हमारे पदान मंत्री वो एक फोटू आई लेटे वे हैं फिर एक टीवी पर मैं देखा कि ब्लोक सवा के अंदर पदान मंत्री जा रहे और उनके पीछे कम से कम 18 से 20 हमारे हिंदू भाईयों के मख़ब के पुजारी मंतर पढ़ते वे जा रहे हैं पदान मंत्री मुझे देखकर बड़ा ताज्जब हुआ कि आपके दिल में ये जगा क्यों नहीं पैदा हुई कि जब हिंदू पुजारियों को लेकर मैं जा रहा हूं लोक सवा के अंदर तो उसमें इसाई पादरी भी होना चाहिए था उसमें सिख़ों के मख़बी रहनुमा को भी होना चाहिए था उसमें मुसल्मानों के कोई एक मौलाना को भी रहना चाहिए था अरे यही तो भारत की खुबसूरती है वजीर आजम इस देश का मजब एक नहीं है भारत का एक मजब नहीं है भारत किसी मजब को मानता भी नहीं है भारत पूरे मजबों को मानता है इंडिया का कोई रिलीजन नहीं है इंडिया सब रिलीजन को मानता है अगर कोई रिलीजन को नहीं मानता है इंडिया उसको भी मानता है मगर अफसोस हुआ देश के बदान मंत्री आप सिर्फ एक ही मजभ के लोगों को लेकर गए लोग सवा में काश आपका दिल बड़ा होता तो उसमें इसाई, सिक, मुसल्मान और जेन लोग भी अंदर होते बाहर हुआ मगर लोग बोलते अब बोलिंगे नहीं बाहर नहीं हुआ उस सुर्य रह्मान का सुर्य रह्मान का सुरा नहीं पड़े अड़े भाई अंदर भी पढ़ना था अंदर भी पढ़ना था इन्हीं लोगों को ले कर गए वो लोग सभा का नया इफ्टदा नहीं दिख रहा था ऐसा दिख रहा था कि कोई दिल्ली के सुल्तान की ताज़ पूशी हो रही है अफसो सुआ पार्लिमेंट की जरूरत है पार्लिमेंट बनना चाहिए मगर ये क्या हुआ है क्या ये भारत कसे कुलरिजम है क्या ये सत्तमेवे जैते है क्या ये ही दिन देखने के लिए हमारे बुजरगाओं ने अंग्रेज़ों से लड़कर अपनी जानों के जीम खुर्बानी दी थी क्या इसलिए हमारे बुजरगाओं ने काला पानी की सजा काटी थी कैसी लिए जलियन माला भाग में हमारे बजरगाँ ने अपनी जानों को खुर्बान कर दी अंग्रेजों की घुलामी से आजादी हासिल करने के लिए कैसी लिए बहदूर्शा जफर के साम में उनके बेटों की कत्यवे सर को लाकर पेश किया गया था कैसी ने ठीकों सुल्तान ने अपनी जन की खुर्बानी दे दिये अंग्रेजों से घुलामी को अजाद कराने के लिए बताइए आप मेरे अजीज दोस्तों और मुझरों ये देश के वजिर आजम को नहीं करना चाहिए था मिस्टर मौडी आप हिंदूओं के भी प्रैमिनिस्टर है मुसल्मानों के भी है इसाईयों के भी है सिकों के लिए भी है आदिवासियों के लिए आप सब 130 को जन्ता के वजिर आजम है आप एक मजभ के नहीं है तो लोग अब कल से बोलेंगे वो इसी तिरा मजभ कौन सा है अरे दिवाने मैं प्रैमिनिस्टर आफ इंडिया की बात कर रहा हूँ मैं प्रधान मंत्री की बात कर रहा हूँ मैं वजीर आजम हिंद की बात कर रहा हूँ मेरी बात तुम कब जब करोगे जब कोई में ओहदे पर आऊंगा मगर इन्शालला हो ताला जब तक अल्ला मुझे जिन्दा रखेगा जब तक आपकी दुआएं आपका साथ रहेगा असद अद्दीन हो यसी जहां ठेराए वही ठेरेगा मेरी अगर ये फखीरी है तो मुझे अपनी फखीरी पर नाजए अल्ला ने मेरी फखीरी में शाही दी है जो मुखाम अल्ला ने मन्दिस्स के लगों को दिया है तो किसी बड़े बड़े जमाद के खायदीन को लाने नहीं दिया है ये अल्ला का बहुत बड़ा करम और फजल है